सो हम टॉपिक पढ़ रहे थे land revenue policies in India. तो मैंने आपको इंट्रोडक्शन दिया था कि लैंड रेवेन्यू जो है वो क्या होता है। क्या समझते हो आप लोग लैंड रेवेन्यू से, बताओ।
Land taxes.
Revenue का मतलब क्या होता है? रेवेन्यू मीन्स Taxes और कुछ?
Taxes.
Revenue is kind of income. ये इनकम जो है ये किसी भी फॉर्म में हो सकती है। It can be in the form of rent, या फिर ये किस फॉर्म में हो सकती है, टैक्सेस के फॉर्म में भी हो सकती है। तो आज की क्लास में हम टॉपिक स्टार्ट करने जा रहे हैं land revenue policies in India. अब लैंड रेवेन्यू पॉलिसीज का चैप्टर आपके हिस्ट्री में कहाँ से आता है? तो सेवनटीन सिक्सटी फाइव में एक ट्रीटी हुई थी। क्या नाम था उस ट्रीटी का? Treaty of Allahabad. Very good. कौन से बैटल के बाद हुई थी? बैटल ऑफ बक्सर के बाद हुई थी। तो सेवनटीन सिक्सटी फाइव में जो ट्रीटी हुई थी, ट्रीटी ऑफ इलाहाबाद, उससे ब्रिटिशर्स को यहाँ पर लैंड रेवेन्यू कलेक्शन के राइट्स मिले थे। उस राइट्स को क्या बोलते थे? बोलो।
Diwani.
दीवानी राइट्स। Very good. क्या बोलते थे? दीवानी rights. It means tax collection के राइट्स मिले थे। तीन इंपॉर्टेंट प्रोविंसेस के मिले थे। क्या नाम था उनका? बंगाल, बिहार एंड उड़ीसा। तो यहाँ पर इन्हें तो पहली बार जो है टैक्स कलेक्शन के राइट्स मिले थे, बट एंशिएंट हिस्ट्री में ऐसा नहीं होता था। हमारे यहाँ पर अगर देखा जाए तो टैक्स कलेक्शन का एक सिस्टम होता था। या तो आप इसको मॉनेटरी फॉर्म में दे सकते हो, मनी के फॉर्म में, और अगर नहीं दे सकते तो आप क्या कर सकते हो कि जितना भी प्रोडक्शन हुआ है उसी का कुछ पर्टिकुलर शेयर ले जाकर जो है आप उस किंग को क्या कर दोगे, सबमिट कर दोगे। तो यहीं से पूरी कहानी स्टार्ट होती है आपकी लैंड रेवेन्यू की। देखो, land revenue is a tax और revenue levied on agricultural production on land. Agriculture production जो कुछ भी होता है उसी पर क्या लगाया जाता है आपका लैंड रेवेन्यू या फिर टैक्स लगाया जाता है। इंडियन स्टेट्स में जो है प्रीवियसली ऐसा चलता आ रहा है। अभी मैंने आपको एग्जांपल दिया है, if not money then किस फॉर्म में दे सकते हैं हम? एग्रीकल्चरल प्रोड्यूस के फॉर्म में दे सकते हैं कि भाई राजा को टैक्स देना है, देने के लिए पैसे नहीं है तो उतने किलो अनाज ले जाकर हम उसे क्या दे देंगे, as a form of tax यहाँ सबमिट करेंगे। नेक्स्ट अगर हम देखें तो it is either collected as a percentage of the share of the total crop और मॉनेटरी वैल्यू, ये वही है जो अभी मैंने आपको बताया। अब क्या होता था, या तो आप डायरेक्टली भी सबमिट कर सकते थे या फिर उस ज़माने में कुछ ना कुछ ऑफिसर्स वगैरह भी अपॉइंट करे जाते थे। जैसे मैंने आपको मुगल्स के दौरान एग्जाम्पल दिया था कि मुगल्स ने एक ऑफिसर अपॉइंट कर रखा था, क्या नाम था उसका? दीवान। दीवान का काम होता था टैक्स कलेक्शन करेगा। दीवान अपने नीचे कुछ सबॉर्डिनेट ऑफिसर्स रखता था, उन ऑफिसर्स को हम क्या बोलते थे? जमींदार। तो चाहे जमींदार हो या जमींदार अपने नीचे भी कुछ सबॉर्डिनेट ऑफिसर्स रख ले, फिर पूरा एक हायरार्की चलता था एंड फाइनल अथॉरिटी को क्या सबमिट होता था? टैक्स सबमिट होता था। तो इस स्लाइड के अंदर पूरा का पूरा वही इंट्रोडक्शन दे रखा है जो मैंने आपको कल की क्लास में बताया था।
अब बात करेंगे हम लैंड रेवेन्यू सिस्टम की जो पॉलिसीज डिफरेंट डिफरेंट आई है, तो इसमें कुछ तीन से चार नाम आपको मोस्ट इंपॉर्टेंटली याद रखने, जिसमें फर्स्ट नाम क्या है यहाँ पर, इजारेदारी सिस्टम, अभी आएगा इजारेदारी सिस्टम। इसके अलावा और क्या क्या नाम है, Permanent Settlement, उसके अलावा अगर देखा जाए तो रैयतवारी सिस्टम, महलवारी सिस्टम। तो ये सारे के सारे सिस्टम्स किससे रिलेटेड है, लैंड रेवेन्यू से रिलेटेड है। तो यहाँ पर हमने देखा कि सेवनटीन सिक्सटी फाइव में फाइनली ट्रीटी हुई और ब्रिटिशर्स को कौन से राइट्स मिल गए, दीवानी राइट्स मिल गए, टैक्स कलेक्शन के राइट्स मिल गए सेवनटीन सिक्सटी फाइव में। कहाँ कहाँ के, बंगाल, बिहार एंड उड़ीसा के। अब कंपनी के ऊपर यहाँ पर प्रेशर क्रिएट होता है कि कैसे इन सब जगह से मैक्सिमम लैंड रेवेन्यू का क्या करना है, हमें कलेक्शन करना है। इस पैसे का ही काफ़ी यूज़ किया जाता था, नो मैटर यहाँ पर जुडिशरी चलानी हो, एडमिनिस्ट्रेशन चलाना हो या ट्रेड करना हो। किस पर्पस से आए थे वो लोग यहाँ पर, ट्रेडिंग के पर्पस से आए थे। तो ट्रेड के लिए भी किसकी ज़रूरत है, पैसे की ज़रूरत है, मनी की ज़रूरत है, और वो पैसे का एकमात्र सोर्स होता था और वो क्या था आपका, लैंड रेवेन्यू। तो यहाँ पर ब्रिटिश अथॉरिटी के ऊपर भी प्रेशर होता था कि हमें ज़्यादा से ज़्यादा मनी जनरेट करना है ताकि बाकी की चीज़ें भी क्या हो पाएगी, यहाँ पर रेगुलराइज हो पाएगी। तो उसी के चलते the main burden of providing money for the trade and profit of the company, the cost of administration, wars of the British expansion in India had to be borne by the Indian peasants और रैयत। एक शब्द आप लोग समझ लो कि जब भी रैयत शब्द आएगा, आर वाई ओ टी, रैयत बोलते हैं इसको। ये क्या होता है, तो इसका मतलब होता है पीजेंट्स या फिर फार्मर्स, तो कुछ अलग नहीं है। किसानों को ही क्या बोलते थे, रैयत बोला जाता था। तब इन लोगों का जितना भी है, इंडिया में रहना चाहते हैं तो रहने के लिए इन्हें राजा महाराजाओं से क्या करने पड़ेंगे, युद्ध करने पड़ेंगे, वॉर करने पड़ेंगे। एंड वॉर करने के लिए भी क्या लगेगा, पैसा लगेगा। तो वो पैसा कहाँ से आएगा, इन किसानों से ही उस पैसे को क्या किया जाएगा, वसूला जाएगा। मतलब हमारे देश में रह के ही इन्हें लड़ाई झगड़े करने और हमारे पैसों से ही उस एक्सपेंसेस को क्या करेंगे, बियर करेंगे। एंड वो सोर्स कौन होगा जिससे ये जनरेट करेंगे, तो वो होंगे पीजेंट्स या फिर रेयर। अब बात करें अगर हम कि यहाँ पर ब्रिटिशर्स अगर इतना हैवीली टैक्स नहीं करते, इंडिया में इतने ज़्यादा टैक्सेशन नहीं करते, तो शायद वो इतने बड़े इंडिया को कभी कॉन्कर नहीं कर पाते या फिर रूल नहीं कर पाते। ओवरऑल हमारे पैसे से ही हमारी कंट्री को क्या किया गया है, रेगुलेट किया गया, in the form of taxes हमसे पैसे वसूले गए। नेक्स्टली अगर हम देखें तो उनका मेन इंपॉर्टेंट एम क्या था, Getting maximum income from the land without caring about its consequences on cultivator and peasants. इसका मतलब ये है मैक्सिमम अमाउंट जो है वो यहाँ पर जनरेट करना है, कोई मतलब नहीं है उन्हें किसान कहाँ से लाता है, किसी से कर्जा करके लाए या अपनी जान दे के लाए, उन्हें किससे मतलब है, मनी से मतलब है। उसी के चलते डिफरेंट डिफरेंट पॉलिसीज़ को वो जनरेट करेंगे। एक पॉलिसी जनरेट करी, अगर उससे उनका जितना भी वो चाहते हैं उतना पैसा जनरेट नहीं हुआ तो फिर क्या करेंगे, दूसरी पॉलिसी को यहाँ पर बनाएंगे।
तो उसी के चलते जब सेवनटीन सिक्सटी फाइव में इन्हें ये अधिकार मिले टैक्स कलेक्शन के, तो फर्स्ट पॉलिसी जो इन्होंने यहाँ पर फ्रेम करी थी उसका नाम था इजारेदारी सिस्टम। इजारेदारी सिस्टम के बारे में अभी पढ़ेंगे। उसके अलावा मैंने आपको कुछ अदर पॉलिसीज बताई लाइक Permanent Settlement, नेक्स्ट क्या है महलवारी, नेक्स्ट क्या है रैयतवारी सिस्टम। अधिकार इन्हें कहाँ पर मिले थे? तीन जगह के, बंगाल, बिहार, उड़ीसा। तो शुरुआत कहाँ से होगी? बंगाल से होगी। तो बंगाल में शुरुआत होगी, तो बंगाल में फर्स्ट सिस्टम से ये लोग यहाँ पर अपनी स्टार्टिंग करेंगे जिसको बोलेंगे इजारेदारी सिस्टम। अब इजारेदारी सिस्टम की अगर हम बात करें तो इसे सबसे पहले कहाँ पर लॉन्च किया था इन लोगों ने? बंगाल में। तो ये बंगाल जो है वो मेन सेंटर बना हुआ दिखेगा आपको लैंड रेवेन्यू कलेक्शन के लिए। अब बाद में आने वाले समय में धीरे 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 ये और भी एरियाज को कैप्चर करते चलेंगे और वहाँ पर भी अपनी मनमानी पॉलिसीज को क्या करेंगे, इम्प्लीमेंट करेंगे। तो फर्स्ट पॉलिसी आप देख पा रहे हैं परमानेंट सेटलमेंट। अब परमानेंट सेटलमेंट का एरिया देख लो कि ये वाला जो पर्टिकुलर एरिया है इसमें आपका मेन प्रोविंस कौन सा आ गया, यहाँ पर बंगाल वाला प्रोविंस आ चुका है। तो बंगाल या बिहार वाला जो रीजन है वहां पर क्या इंप्लीमेंट होगा? Permanent settlement. ये बंगाल और उसके ऊपर क्या है? बिहार, और उसके पास में क्या है? उत्तर प्रदेश। तो यहाँ पर हम मेनली किसकी बात कर रहे हैं? बंगाल एंड बिहार। तो इन एरिया में इन्होंने फर्स्ट इस पॉलिसी से हिट एंड ट्रायल करा। सेकंड कौन सा कलर दिख रहा है? Yellow colour. Yellow colour किसको डिनोट कर रहा है? महलवारी पॉलिसी को। अब महलवारी पॉलिसी की अगर हम बात करें तो जो आपका सेंट्रल वाला एरिया आ गया जिसमें आपका खुद का एक स्टेट है जिसका नाम क्या है? मध्य प्रदेश। उसके ऊपर आप क्या देख पा रहे हो? उत्तर प्रदेश। उसके ऊपर इधर चले जाओ तो पंजाब। तो अगर हम बात करें महलवारी पॉलिसी की तो कहाँ कहाँ इंप्लीमेंट हुई? M P, U P and Punjab. ये मेन उसके कोर सेंटर है। It doesn't mean कि वो कहीं और पर छुटपुट पार्ट में जो है इंप्लीमेंट नहीं हुई होगी। मेजरली अगर कहीं अप्लाई हुई है तो कहाँ हुई है? M P, U P and Punjab वाले पोर्शन में। थर्ड कलर कौन सा दिख रहा है? ब्लू वाला या फिर ग्रीनिश आप बोल सकते हो। उसमें कौन सी इंप्लीमेंट होगी? रैयतवारी पॉलिसी। अब रैयतवारी पॉलिसी की अगर हम बात करें तो मेजर स्टेट इसका टारगेट कौन सा होगा? महाराष्ट्र। उसके अलावा अगर हम इधर आ जाते हैं तो तमिलनाडु। वेरी गुड। तो ऐसे इन्होंने इंडिया के अलग अलग पार्ट्स में क्या करा है, डिफरेंट डिफरेंट पॉलिसीज को इम्प्लीमेंट करा है। तो आज की क्लास में हम वन बाय वन सारी की सारी पॉलिसीज को पढ़ेंगे, उसके क्या आफ्टर इफेक्ट्स निकल कर आए, क्या गलतियां हुई, क्यों फेलियर हुआ एंड अल्टीमेटली इन सभी पॉलिसीज का कंक्लूजन इंडिया में क्या निकल कर आएगा। फर्स्ट सिस्टम कौन सा है? इजारेदारी सिस्टम। इजारेदारी सिस्टम क्या है? एक तरीके की लैंड रेवेन्यू पॉलिसी है या लैंड रेवेन्यू कलेक्शन का तरीका है। अब इजारेदारी सिस्टम की अगर हम बात करें तो इसको कैसे याद रखोगे? इसको एक कीवर्ड से याद रखोगे कि this system was based on auctioning. किस पे बेस्ड था? ऑक्शनिंग पे बेस्ड था। ऑक्शनिंग मतलब क्या होता है?
क्या होता है ऑक्शनिंग मतलब? नीलामी। क्या होता है? नीलामी। एंड जब नीलामी होती है तो उसके लिए एक प्रोसेस होती है, उसको क्या बोलते हैं? बिडिंग। बिडिंग मतलब क्या होता है? बोली लगाना। तो शुरुआत में जब सेवनटीन सिक्सटी फाइव में इन्हें अधिकार मिले तो इन्होंने क्या करा, सबसे पहले सारे ज़मीन जो भी थी यहाँ पर पीजेंट्स वगैरह की, उसकी क्या करनी स्टार्ट कर दी, ऑक्शनिंग करना स्टार्ट कर दी। ऑक्शनिंग कैसे होती है? तो देखो ये फोटोग्राफ दिख रहा है आपको कि एक आदमी यहाँ पर बैठा हुआ है जो फाइनलाइज करेगा एंड बाकी लोग अपने हैंड रेस करके क्या बता रहे हैं, बिडिंग कर रहे हैं, बोली लगा रहे हैं कि हम इतना पे करेंगे, हम इतना पे करेंगे। समझ में आया? तो इजारेदारी सिस्टम जो है वो मेनली किस पे बेस्ड था? ऑक्शनिंग पे बेस्ड था। ऑक्शनिंग के लिए क्या कराई जाती थी? बिडिंग कराई जाती थी। अब बात करेंगे कि सिस्टम को सबसे पहले किसने इंट्रोड्यूस करा, तो आप लोग प्रीवियस क्लासेस में पढ़ते आ रहे हैं कि सबसे पहले जो गवर्नर नाम की अथॉरिटी थी वो कहाँ अपॉइंट की गई थी? बंगाल में। फर्स्ट गवर्नर ऑफ बंगाल किसे बनाया गया था बोलो? Robert Clive. Very good. किसे बनाया था? Robert Clive. उसको सक्सीड किसने करा? Warren Hastings. And आने वाले समय में वॉरेन हेस्टिंग ने एक नई पोस्ट इंट्रोड्यूस करी जिसका नाम क्या था? Governor General of Bengal. Very good. तो यहाँ पर हम बात कर रहे थे कि अब यहाँ पर हाईएस्ट अथॉरिटी कौन दिखेगा आपको? वॉरेन हेस्टिंग, जो गवर्नर जनरल ऑफ बंगाल यहाँ पर बन चुका था। तो इस पॉलिसी को जो श्रेय दिया जाता है कि किसने इंट्रोड्यूस करी थी या किसने शुरुआत करी थी, तो उसका नाम क्या था? Warren Hastings. कब स्टार्ट करी थी उसने? सेवनटीन सेवेंटी टू में। Very good. कौन से एरिया में स्टार्ट करी थी? बंगाल में मेजरली। अब इसके अंदर क्या होता था, तो जैसे आपने देखा ऑक्शनिंग या फिर बिडिंग पे था, तो कोई एक होगा, जैसे कि आप यहाँ फोटोग्राफ्स में देख पा रहे हैं कि कई सारे लोग मिलके बोली लगा रहे, तो जो एक सबसे ऊंची बोली लगाएगा उसको हम क्या बोलेंगे? Highest bidder. तो इस सिस्टम के अंडर क्या होता था? Under this system the highest bidder would get the right for the revenue collection. जो सबसे ऊंची बोली लगाने वाला इंसान होगा उसे रिवेन्यू कलेक्शन के यहाँ पर क्या मिलेंगे? अधिकार मिलेंगे। अब देखते हैं कि शुरुआत में जब इसे लॉन्च किया गया तो कितने समय के लिए था? फाइव ईयर के लिए था। बट जब ये अच्छे से काम नहीं कर पाया तो इन्हें ये रियलाइज हुआ कि नहीं, इसे एनुअल बेसिस पे रिवाइज करना ज़रूरी है। तो अब इसको जो है किस में कन्वर्ट कर देंगे? एनुअल सिस्टम में कन्वर्ट कर देंगे। कब लागू किया गया इजारेदारी सिस्टम? बोलो सेवनटीन सेवेंटी टू। पाँच साल ही चल पाया, पाँच साल ऐड करो तो कहाँ पहुंच गए हम? Seventeen seventy seven. और इन्हें समझ में आ गया कि कुछ गलती हो गई है, तो इन्होंने फिर इस सिस्टम को क्या कर दिया, यहाँ पर एनुअल कर दिया। अब यहाँ पर आपको समझ में आ रहा होगा कि जो टैक्स कलेक्शन के अधिकार दिए गए हैं वो किसे दिए गए हैं? क्या पीजेंट खुद सबमिट कर रहा है? नहीं कर रहा है। एक अथॉरिटी, एक मिडिल मैन को बनाया गया है और उसका नाम क्या है यहाँ पर? जमींदार। या फिर इसको एक नाम और दिया गया है, क्या बोलते हैं इसे? इजारेदार। क्या बोलते हैं? इजारेदार। इजारेदार और जमींदार जो है आप एक ही समझ सकते हो इस कंसेप्ट में। तो जमींदार जो है उसे यहाँ पर क्या बनाया गया? Revenue collector, not as a landlord. क्या समझे इस लाइन से? बोलो अर्णव।
रेवेन्यू कलेक्टर को लैंड उनके खुद के वो नहीं है मालिक।
ठीक है, उनका काम सिर्फ और सिर्फ क्या है, रिवेन्यू कलेक्शन करना है, वो ज़मीन के मालिक नहीं बने। मालिक अभी भी कौन रहेगा यहाँ पर, पीजेंट या फिर फार्मर ही रहेगा। एंड ज़मींदार की अगर हम बात करें तो वो सिर्फ और सिर्फ क्या बना है, रिवेन्यू कलेक्टर, जो कि टैक्स को क्या कर रहा है, कलेक्शन यहाँ पर कर रहा है। रिजल्ट फाइनली ये जो सिस्टम है वो क्या हो गया, फेल हो गया, क्योंकि इसमें कुछ कमियां रह गई थी। क्या कमियां रह गई थी कि यहाँ पर जो बिडर्स थे वो मेनली क्या हुआ करते थे, कॉन्ट्रैक्टर्स हुआ करते थे। कॉन्ट्रैक्टर्स, उन्हें कोई मतलब नहीं था कि किसान की क्या कंडीशन है, उस ज़मीन की क्या कंडीशन है, किन पैरामीटर्स पे हमें टैक्स वसूलना है। मनमानी बोली लगाई बिना उसका कोई सर्वे करे। एंड फाइनली ये सिस्टम क्या साबित हुआ, एक बहुत ही बड़ा फेलियर साबित हुआ। इन ऑक्शन, जब नीलामी होती थी, bidding for a particular land was assumed higher than the actual capacity of the land. ये यही बोल रहा है कि क्या होता है, हर ज़मीन की एक क्षमता होती है कि वो कितना अनाज उगा सकती है। तो इन लोगों ने क्या करा, जो उसकी एक्चुअल क्षमता थी, एक्चुअल कैपेसिटी थी, उससे भी ज़्यादा यहाँ पर क्या कर लिया, एज्यूम कर लिया बिडिंग के अंदर कि हम उससे भी ज़्यादा जो है अनाज यहाँ पर ला के दे सकते हैं। भाई फॉर एग्जाम्पल कोई ज़मीन का टुकड़ा है, वो दस बोरे अनाज उगा सकता है, बट यहाँ पर तो कंपटीशन चल रहा है इस बिडिंग में, तो किसान के लिए कोई यहाँ पर बिडिंग कैसे करेगा। तो यहाँ पर जो ज़मींदार होते थे या इजारेदार होते थे वो बोल देते थे मन से पंद्रह बैग, बीस बैग या कुछ भी अनशन यहाँ पर जो है बोली लगा देते थे। सो फाइनली क्या होने लग गया, यहाँ पर ओवर असेसमेंट की प्रॉब्लम हो गई कि जितना वो उगा नहीं सकती उससे ज़्यादा आप क्या कर रहे हो, एज्यूम कर रहे हो। सो फाइनली ये जो सिस्टम है ये अपने आप में क्या साबित हुआ, बहुत ही बड़ा फेलियर साबित हुआ। तो सेवनटीन सेवेंटी टू में लॉन्च हुआ एंड फाइनली ये क्या हो गया, एक बहुत बड़ा फेलियर साबित हुआ। ठीक है, this introduced instability in the company's revenue. अब क्या हुआ कि देखो, उन्होंने तो सिर्फ अंदाज लगाया था कि इतना टैक्स जो है इससे हम वसूल लेंगे, बट क्या एक अंदाज लगाने से हम उतना ही मान लेते हैं? भाई हमने सोच लिया हमें कलेक्टर बनना है तो क्या हम कलेक्टर बन ही गए? नहीं बन गए। ठीक है, ये तो हमने असेसमेंट किया है, बट हमें उसके लिए उस तरीके से वर्क करना पड़ेगा। अब इन्होंने क्या किया, यहाँ पर इन्होंने एक ज़मीन के लिए अंदाज लगा लिया है कि हम जो है इतना इससे बोरे इतने बोरे अनाज या फिर इससे इतना जो Land Revenue है वो जनरेट कर सकते हैं, बट क्या एक्चुअल में हो पाएगा? नहीं, वो तो लैंड की प्रोडक्टिविटी पे डिपेंड करता है। सो फाइनली इससे क्या हो गया, एक तरीके की इनस्टेबिलिटी आ गई कि जितना ब्रिटिशर्स ने सोचा था उतना टैक्स उनको यहाँ पर नहीं मिल पा रहा था। तो अब इस स्थिति ने उन्हें यहाँ पर सोचने पर मजबूत कर दिया, मजबूर कर दिया कि अब हमें कुछ ना कुछ करके यहाँ पर Land Revenue को क्या करना पड़ेगा, फिक्स करना पड़ेगा, ताकि एक फिक्स इनकम जो है वो हमें यहाँ पर क्या होती रहे, जनरेट करती रहे। सो, यही एक कारण था जिसके फेलियर के कारण उन लोगों को भविष्य में क्या प्लान करना यहाँ पर पड़ा, परमानेंट अमाउंट या फिर आप बोल सकते हो परमानेंट सेटलमेंट। तो इसके अंदर यही दिया गया है।
चलो अब यहीं से हमारी नेक्स्ट पॉलिसी कौन सी आएगी? Permanent settlement. अब उनको समझ में आया कि परमानेंट बेसिस पर इसका बंदोबस्त करना, इंतजाम करना बहुत ज़रूरी है, और उसी से एक पॉलिसी इंट्रोड्यूस होती है जिसका नाम क्या है? परमानेंट सेटलमेंट, जिसमें कुछ ना चीज कुछ ना कुछ चीज़ें जो है वो हमें क्या करनी पड़ेगी? परमानेंट करनी पड़ेगी। तो ये जो अगर हम बात करें तो कहाँ कहाँ पर इंट्रोड्यूस किया गया, तो मोस्ट इंपॉर्टेंटली एरिया क्या थे इसके? बंगाल एंड बिहार। कब लॉन्च किया गया है? सेवनटीन नाइंटी थ्री में। इसके पहले कुछ हिट एंड ट्रायल उन्होंने कर लिए थे इन the form of इजारेदारी system. So finally seventeen ninety three में एक नया यहाँ पर जो है बंदा आएगा, उसका नाम क्या रहेगा? लॉर्ड कॉर्नवॉलिस। और सेवनटीन नाइंटी थ्री में बंगाल एंड बिहार में कौन सी पॉलिसी इंट्रोड्यूस करेगा? परमानेंट सेटलमेंट इंट्रोड्यूस करेगा। अब देखो क्या होता है, बच्चों को सिर्फ और सिर्फ लॉर्ड कॉर्नवॉलिस का नाम पता होता है, बट यूपीएससी ओरिएंटेड किसी भी एग्जाम में अगर आपको स्टेटमेंट में कुछ ट्रैप देखने को मिल सकता है तो वो ऐसे देखने को मिल सकता है कि परमानेंट सेटलमेंट को लॉन्च किसने किया है? लॉर्ड कॉर्नवॉलिस ने, बट इसकी प्लानिंग किसी और ने करी थी और उस बंदे का नाम था जॉन शोर। क्या नाम था? जॉन शोर। इसने क्या करी थी? इसकी प्लानिंग करी थी। उसने पेपर के ऊपर पूरा प्लान किया था कि जैसे कि अगर हम मान लें फॉर सपोज सौ रुपीज़ का जो है यहाँ पर क्या होने वाला है, प्रोडक्शन होने वाला है, तो उसने कुछ ऐसी प्लानिंग करी थी कि हंड्रेड रुपीज़ का क्या रहेगा, ग्रॉस प्रोडक्शन रहेगा। अब कुछ चीज़ें परमानेंट करनी है तो उसने डिसाइड किया था इसमें से कि फोर्टी फाइव रुपीज़ जो है वो किसका शेयर रहेगा, यहाँ पर ईस्ट इंडिया कंपनी का शेयर रहेगा। अब कोई ना कोई तो यहाँ पर लैंड रेवेन्यू को कलेक्ट करने जाएगा, तो ही डिसाइडेड कि पंद्रह रुपीज़ जो होंगे वो यहाँ पर ज़मींदार या फिर आप बोल सकते हो जो भी रिवेन्यू कलेक्टर है उसके लिए होंगे। अब कितने बचे यहाँ पर? चालीस बचे। तो चालीस जो है वो उसने किसके लिए प्लान करे, यहाँ पर पीजेंट के लिए प्लान करे। अब देखो अल्टीमेट काम किसका होता है? किसान का होता है। उसी को सब सामान खरीद के लाना है और ज़मीन के अंदर लगाना है, बट उसका शेयर जो है वो कंपेरेटिवली लो है किसके कंपैरिजन में? ईस्ट इंडिया कंपनी के कंपैरिजन में। तो ये सिस्टम भी जो है वो कुछ खास नहीं चल पाएगा। तो इसे लॉन्च किसने किया है? लॉर्ड कॉर्नवॉलिस ने। इसकी प्लानिंग ऑन पेपर किसने बनाई थी? जॉन शोर ने बनाई थी। तो क्वेश्चन को ध्यान से पढ़ना है, अगर कहीं देखने को मिलता है कि who all are associated with the policy of permanent settlement, तो फट से उस पर क्लिक मत कर देना कि सिर्फ और सिर्फ लॉर्ड कॉर्नवॉलिस, एक पर्सन का नाम और आएगा, वो कौन है? जॉन शोर। एंड इस तरीके से ही उसने पूरा यहाँ पर जो है प्लानिंग करी थी। अब उसने प्लानिंग करी कि हंड्रेड रुपीज़ क्या होगा, ग्रॉस प्रोडक्शन होगा, कि ज़मीन से इतना अन्न तो उगेगा ही उगेगा, बट क्या कोई इस बात की गारंटी है? नहीं है। बहुत सारे फैक्टर्स जो हैं वो एग्रीकल्चर में जो है अफेक्ट करते हैं, जैसे कि उस साल जो है रेनफॉल कैसा हुआ है, या फिर सीड्स की क्वालिटी कैसी रहेगी, या फिर किसी तरीके की कोई नेचुरल कैलेमिटी ना आ जाए। एंड उन्होंने इन सभी चीज़ों को क्या कर दिया, यहाँ पर नज़रअंदाज कर दिया, इग्नोर कर दिया। तो उनका ये सिस्टम भी ठीक से काम करेगा क्या? नहीं करेगा। So finally Bengal and Bihar के अंदर इन्होंने सिस्टम को जो है यहाँ पर लॉन्च किया। आने वाले समय में इसे एक्सटेंड किया जाएगा कहाँ पर? उड़ीसा में, the northern district of Madras and district of Varanasi.
तो ध्यान से देखना है कि ऐसा नहीं है परमानेंट सेटलमेंट जो है वो सिर्फ और सिर्फ नॉर्थ में सिमट के रह गया, वो साउथ में भी देखने को मिलेगा आपको, कहाँ पर? मद्रास में। ये हुआ। अब इसके अलावा जो है सेंट्रल इंडिया में भी थोड़ा बहुत देखने को मिलेगा, जैसे कि अवध कहाँ पर आता है? उत्तर प्रदेश में आता है। तो यूपी वाले एरिया में आपको टेम्परेरी जमींदारी सेटलमेंट चलाया गया था, उसके अंडर भी ये देखने को जो है वो मिलेगा। अब बात करें इसके अंदर क्या हुआ था, तो इसके अंदर जो ज़मीन के ऑनर है वो किसे बनाया गया था? ज़मींदार को। ऐसे ही क्वेश्चन आते हैं। इसके पहले हमने क्या पढ़ा? इजारेदारी सिस्टम, उसमें ज़मीन का ऑनर कौन था? कौन था? फार्मर। वेरी गुड, जश ने जवाब दिया है फार्मर, बिल्कुल फार्मर या फिर पीजेंट ही उसके कौन थे? ऑनर थे। अब इन्होंने क्या कर दिया है? मालिक को बदल दिया है। इनको ये बात समझ में आ गई है कि लोगों को मालिकाना हक दो तभी वो उस चीज़ के लिए काम करते। भाई आज तुम लोग इस एकेडमी में आते हो, मैं तुम्हें बोलूँ कि तुम लोग यहाँ पर कुछ चीज़ों का ध्यान रखना कि जाते जाते इलेक्ट्रिसिटी जो है वो ऑफ कर जाना, तो आप एक दिन करोगे, दो दिन करोगे, तीन दिन करोगे, बट फिर आप सोचोगे ये एकेडमी तो मैम की है, हम क्यों करें। तो क्या होता है, ये ह्यूमन टेंडेंसी है कि जब तक आपको किसी चीज़ पे ऑनरशिप के राइट्स नहीं मिलते, मालिकाना हक नहीं मिलता है, आप उसके लिए किसी भी तरीके का काम करने में कोई इंटरेस्ट नहीं लेते हो। तो यहाँ पर ब्रिटिशर्स को एक बात समझ में आ गई थी कि अगर हमें ज़्यादा से ज़्यादा लैंड रेवेन्यू कलेक्शन करना है तो किसी ना किसी को तो ज़मीन का क्या बनाना पड़ेगा, मालिक बनाना पड़ेगा। बहुत शातिर दिमाग से खेलते थे कि मालिक दूसरे को बनाओ और उसके लिए पैसे का फ़ायदा खुद कौन उठाएंगे, ब्रिटिशर्स उठाएंगे। तो यहाँ पर इन्होंने जिसे ज़मींदार को क्या बना दिया था, ऑनर बना दिया था या फिर लैंडलॉर्ड बना दिया था।
ओनर।
तो इसके अंदर ये इंपॉर्टेंट चीज़ है, आपको ध्यान रखना है। सेकंड चीज़, इसके अंदर टाइम पीरियड जो है फिक्स नहीं किया गया था, ये जो है रिवाइज्ड होता रहता था पीरियोडिकली, हर टाइम टू टाइम में क्या होते रहता था, चेंजेस होते रहते थे कि हंड्रेड रुपीज़ फिलहाल के लिए फिक्स है, आने वाले समय में इसके अंदर और भी चेंजेस होते रहेंगे। अब कुछ इंपॉर्टेंट फीचर्स है। अब फीचर्स में अंदर अगर हम देखें तो क्या ज़मींदार एक्चुअल में ज़मीन के ऑनर थे क्या? नहीं थे। बट इसने एक नया फीचर लागू किया था कि ज़मींदार जो है उनको किस में कन्वर्ट कर दिया था, लैंडलॉर्ड्स में कन्वर्ट कर दिया था। नेक्स्ट अगर हम देखें तो क्या करा है, फिक्सेशन ऑफ रेवेन्यू, कि जो भी इनकम जनरेट होनी है उसका क्या कर दिया है, फिक्सेशन कर दिया है। बट इस फिक्सेशन के आने वाले समय में कुछ पॉजिटिव्स और नेगेटिव्स आपको देखने को मिलेंगे। चलो आप सोच के बताओ पॉजिटिव और नेगेटिव क्या है, बोलो
एक्सेस।
बोलो। क्या बोला आर्यांश ने?
एक्सेस।
Excess what?
जो भी मतलब इनका प्रॉफिट होगा तो इनका जो टैक्स है वो परमानेंट ही रहेगा।
अच्छा, तो तुम ये बोलना चाह रहे हो कि मैम ऐसा भी हो सकता है किसी साल जो है प्रोडक्शन जरूरत से ज़्यादा हो जाए और उस केस में इनको क्या हो जाएगा, लॉस हो जाएगा। जैसे कि इन्होंने एज्यूम करा है कि सौ रुपये का क्या होगा, प्रोडक्शन होगा, बट कभी जो है यहाँ पर दो सौ रुपये का हो गया तो इनको सौ रुपये का क्या हो जाएगा, लॉस हो जाएगा। तो आप ये बोलना चाह रहे हो। और क्या हो सकता है यश?
मैम इसका अपोजिट भी हो सकता है, जैसे अगर अ, इनको फिफ्टी रुपीज़ चाहिए, इनका फिक्स है रेवेन्यू, तो अगर फोर्टी रुपीज़ उसका ग्रॉस प्रोडक्शन हो रहा है तो यहाँ फार्मर्स और पीजेंट्स को ये लोग टॉर्चर करेंगे, जिसकी वजह से फार्मर्स और पीजेंट्स बहुत सारी परेशानी झेलनी पड़ती है।
हाँ, हम्म बिल्कुल, वेरी गुड, यही होगा, क्योंकि कोई गारंटी नहीं है कि हमेशा प्रोडक्शन ज़्यादा ही होगा, कभी कभी कम भी हो सकता है। तो आपको इंडियन सोसाइटी में इसके कई सारे जो है आफ्टर इफेक्ट्स देखने को मिलेंगे। अभी देखते हैं हम कि क्या क्या इश्यूज थे जो फिक्सेशन ऑफ रेवेन्यू से रिलेटेड थे। तो फर्स्ट ऑफ ऑल आप देख पा रहे हो तो zamindar had to pay his revenue. मैंने आपको एक चीज़ और बताई थी कि परमानेंट सेटलमेंट को एक नाम और दिया गया है, बोलो क्या बोला गया था इसको?
Sunset.
Sunset law. Very good, क्या बोला गया था? Sunset law. तो हमने देखा परमानेंट सेटलमेंट का एक नाम और है जिसको हम बोलते हैं सनसेट लॉ। मतलब सूरज डूबने के पहले एक क्या रहती थी यहाँ पर, डेट फिक्स रहती थी, एज वेल एज टाइम भी क्या रहता था, फिक्स रहता था। जमींदार पर ब्रिटिशर्स जो है प्रेशर क्रिएट करते थे कि इस पर्टिकुलर डेट को सूरज डूबने के पहले, it means sunset होने के पहले आपको पैसा क्या करना है, लाकर सबमिट करना है। तो ज़मींदार के ऊपर क्या है यहाँ पर फिलहाल के लिए बहुत ही ज़्यादा प्रेशर है। तो अभी हमने बोल दिया है आपको कि आप इस चीज़ के मालिक हो, बट शर्त है कि आपको यहाँ पर सूरज डूबने के पहले पैसा ला के जमा करना है, और अगर नहीं किया तो आपसे आपके ज़मींदारी राइट्स क्या कर लिए जाएंगे, छीन लिए जाएंगे। आपके दिमाग के साथ मैनिपुलेशन किया जाता था। कैसे? पहले आपको बोलेंगे ज़मीन के ऑनर कौन हो, आप हो। आप बोलोगे कैसे हूँ मैम बताओ। बोले अरे तुम हो ना, अगर तुम अच्छे से काम करते हो तो तुम्हारे बाद ये राइट्स किसको ट्रांसफर हो जाएंगे, तुम्हारे बच्चे को ट्रांसफर हो जाएंगे। तो परमानेंट सेटलमेंट में इस तरीके की जो चीज़ें आपको देखने को मिलेगी कि शुरुआत में बोला गया ज़मींदारी राइट्स क्या है, हेरिडिटरी है, जिससे आदमी जो है वो कॉन्फिडेंस में आ जाए कि चलो आज मेरे पास एक अधिकार है और मेरी आने वाली जनरेशन को भी वो अधिकार क्या होंगे, आगे फॉरवर्ड होंगे। बट वहीं उसके अंदर एक एक्सेप्शन भी फंसा दिया गया है कि अगर एक पर्टिकुलर टाइम के पहले आपने पैसे सबमिट नहीं कर पाए तो आपसे आपकी ज़मींदारी राइट्स क्या हो जाएंगे, छीन लिए जाएंगे, आपकी ज़मीन लेकर जो है हम वो किसी और को क्या कर देंगे, सेल कर देंगे। तो ये फिक्सेशन ऑफ रेवेन्यू के कारण कई सारे इश्यूज क्रिएट हुए, जिसमें फर्स्ट पॉइंट है the zamindar had to pay his revenue rigidly on due date even if the crop land failed for some reason, otherwise his land were to be sold. अगर क्रॉप फेलियर हो जाता है किसी तरीके से, अगर जो फसल है वो नष्ट हो जाती है तो भी आपको क्या करना है, पैसा देना है। अब ज़मींदार अपनी जेब से पैसा लाएगा क्या? नहीं, वो किससे लेगा पैसे?
फार्मर्स।
फार्मर से। अब नहीं है फार्मर के पास, क्योंकि क्रॉप क्या हो गई है, फेलियर हो गई है। अब फार्मर कहाँ से लाएगा बताओ?
जैसे जमींदारी किसी से
हम बोरो करके।
बोरो करके, बिल्कुल। या तो वो कुछ ना कुछ मॉर्गेज करेगा। मॉर्गेज से क्या समझते हो?
गिरवी रखना।
गिरवे रखना, बिल्कुल। आपकी संपत्ति आपने मॉर्गेज कर दी है, किसी को गिरवे रख दी, मतलब आपने पेपर उसे दे दिए है और उससे कुछ पैसा ले लिया कि अगर कल को मैं इस टाइम के पहले नहीं चुका पाया तो मेरी संपत्ति को आप कहीं भी बेच सकते हो या नीलाम कर सकते हो। तो पहली चीज़ यहाँ पर ये होती थी कि पीजेंट्स अपनी कई सारी चीज़ों को इसमें क्या करते थे, मॉर्गेज कर देते थे, और यहाँ पर हायर इंटरेस्ट के ऊपर, बहुत बड़े बड़े इंटरेस्ट के ऊपर जो है पैसा उठा के लाते थे, किसको देने के लिए, ब्रिटिशर्स को देने के लिए। तो इस वजह से यहाँ पर इनडेप्टनेस बहुत ज़्यादा बढ़ने लग गई, मतलब कि बहुत ही ज़्यादा कर्जे के अंदर जो है किसान क्या होने लग गया, डूबने लग गया।
तो यहाँ पर ऐसी स्थिति इन लोगों ने क्रिएट कर दी कि इंसान जो है फोर्सफुली अपनी चीज़ बेचकर किसी और को चले जाए कि मेरा हेडेक अब तू संभाल, मैं यहाँ से जा रहा हूँ। तो the initial fixation जो होता था शुरुआती दौर में, यहाँ पर रिवेन्यू क्या होने वाला है, फिक्स होने वाला है। एक आदमी का शेयर यहाँ पर फिक्स रहेगा, वो कौन है, ईस्ट इंडिया कंपनी। मैंने आपको बताया था कि उन्होंने शेयरिंग किस बेसिस पे करी थी, टेन बाय इलेवन, कि टेन बाय इलेवन शेयर जो है वो किसको जाएगा, ईस्ट इंडिया कंपनी। एंड कितना बचा, वन बाय इलेवन, ये किसको जाएगा, जमींदार को जाएगा। अब जमींदार को जो भी करना हो रिमेनिंग में से देख ले। अब शुरुआत में ये जो फिक्सेशन होता था वो बिल्कुल आर्बिट्रेरी मोड में होता था। आर्बिट्रेरी मतलब होता है मनमाने तरीके से, ना कोई सर्वे करा, ना किसी से पूछताछ करी और यहाँ पर क्या कर दिया, इसे सेव कर दिया। तो शुरुआत में ये होता था। नेक्स्ट यहाँ पर वही फैक्ट मैंने आपको बताया कि परमानेंट सेटलमेंट की प्लानिंग किसने करी थी, जॉन शोर ने करी थी। ये जो मैंने अभी आपको यहाँ पर लिख के बताया था कि हंड्रेड रुपीज़ क्या माना गया था, gross production, forty five rupees किसको जाएंगे, कंपनी को, फिर पंद्रह रुपीज़ किसको जाएंगे, जमींदार एंड जो भी उसके बीच में मीडिएटर हो, और चालीस रुपये किसके लिए रखे थे, पीजेंट्स के लिए रखे थे। तो यहाँ पर ये सब चीज़ें होने लग गई। बट जब इतना सारा भयानक प्रेशर क्रिएट हुआ तो एक समय आया कि जब सेवनटीन नाइंटी फोर से एटीन ज़ीरो सेवन के बीच में कई सारे लोग जो हैं अपनी ज़मीन बेचकर गांव छोड़कर क्या होने लग गए, जाने लग गए। तो परमानेंट सेटलमेंट के अंदर एक चीज़ ये हुई। अब नेक्स्ट इंपॉर्टेंट चीज़ इसमें आती है कि आखिर ज़मींदार को मालिकाना हक देने की ज़रूरत क्या थी, बताओ तुम्हें क्या लगता है क्या कारण होंगे?
मैम वो ईस्ट इंडिया कंपनी वो
ईस्ट इंडिया कंपनी के नज़रिए से सोचो, आखिर उसने ऐसा क्यों किया होगा?
मैम वो बर्डन कम कर सके और दूसरी जगह फोकस कर सके।
बिल्कुल, वो खुद मालिक क्यों नहीं बन गए, क्या कारण था?
मैम जिससे उनका फिर प्रॉफिट लॉस भी हो जाता है उनका कई बार। इन मैम दोनों ही।
देखो, एक होता है कि आप डायरेक्टली मालिक बन जाओ, बट मालिक बनने से बहुत सारी जिम्मेदारी भी आ जाती है। अगर आप किसी चीज़ के आज मालिक बन गए हो तो फिर उसको पूरा रेगुलेट करना, टाइम देना, सब कुछ क्या है, आप ही का बर्डन है। बट वही होता है कि मैं बीच में एक मीडिएटर को हायर कर लूँ और फॉर नेम से उसको क्या बना दूँ, मालिक बना दूँ, और मैं अपना एक पर्टिकुलर कमीशन का शेयर क्या कर लूँ, यहाँ पर फिक्स कर लूँ। तो ब्रिटिशर्स ने बहुत दिमाग लगाया कि इन ज़मींदारों के ऊपर ही सारी टोपी रख देनी चाहिए, सारा का सारा प्रेशर इनके ऊपर ही डाल देना चाहिए। जिसके चलते यहाँ पर सबसे पहले उनको कुछ कारण थे जिसमें कि क्या है, the need to create political allies. Political allies मतलब यहाँ पर वो लोग ये चाहते थे कि एक आदमी ऐसा क्रिएट किया जाए जो कि बफर का काम करे, दो लोगों के बीच में बफर का क्या करे, काम करे। मैंने आपको बताया था कि जब शुरुआत में ही आए तो इन लोगों ने इंडिया के अंदर कई सारे बैटल्स लड़े। जैसे बंगाल में सेवनटीन फिफ्टी सेवन में कौन सा बैटल हुआ, battle of Plassey.
Battle of Plassey.
Seventeen sixty four में क्या हुआ, बैटल ऑफ बक्सर। एंड जब भी किसी राजा को हराया जाता है तो वहाँ की जनता जो है वो कैसे ना कैसे करके क्या होती है, हर्ट होती है। तो लोगों के मन में हेट्रेड क्रिएट हो रहा था, किनके लिए, यहाँ पर ब्रिटिशर्स के लिए नफरत हो रही थी। और ब्रिटिशर्स को ये बात समझ में आ गई थी कि अगर आज ये लोग हमसे नफरत करते हैं और अगर हम इनके लोकल गाँव में, इनके एरिया में जाकर टैक्स वसूलेंगे तो क्या ये हमको खुशी से देंगे, नहीं देंगे। तो इनके बीच का ही एक आदमी क्रिएट कर दो जिसको ये डिनाई भी ना कर पाए और हमारा काम भी हो जाए। तो अपना मतलब साधते हुए इन्होंने ये चीज़ करी।
So first point, they acquired local supporters, जो वहाँ के लोकलाइट्स थे, who would act as a buffer। दो लोगों के बीच में बफर का काम करेंगे। आर्यांश, कौन है वो दो लोग?
East India company, zamindar.
Very good, very good. तो दोनों के बीच में क्या होगा? East India Company and public, दोनों के बीच में बफर का काम कौन करेगा? जमींदार। तो पहला पॉइंट यहाँ पर नेक्स्ट ये हुआ। सेकंड अगर हम देखें तो उन लोगों ने सोसाइटी के अंदर एक नई क्लास क्रिएट कर दी, या तो अमीर होता है या तो गरीब होता है, बट एक नई क्लास क्रिएट करी जिसको क्या बोला गया? जमींदार, जो कि रिच जमींदार, एक समृद्ध परिवार के जमींदारों को यहाँ पर क्या किया? जनरेट कर दिया। अब अगर वो रिच होंगे तो सोसाइटी में एक नई क्लास है जो कि क्या करेगी, यहाँ पर फोर्स्ड हो जाएगी ब्रिटिशर्स को सपोर्ट करने के लिए। तो पहला कारण ये था। सेकेंड कारण अगर हम देखें तो क्या है? Financial security. Financial security ये कि जब इजारेदारी सिस्टम लॉन्च किया गया तो कभी कम पैसा आ रहा है, कभी ज़्यादा पैसा आ रहा है, तो पैसा क्या कर दो, फिक्स कर दो। अब जिसको जिससे लेना हो, मार्केट मचानी हो मचाओ, बट हमें क्या चाहिए, हमारा शेयर यहाँ पर फिक्स चाहिए। तो सेकेंड कारण क्या है यहाँ पर? Financial security. तो इसके अंदर वही सब चीज़ें दे रखी है। यस, एंड नेक्स्ट इंपॉर्टेंट कि इनको ये समझ में आया कि गांव में जाकर एक एक किसान से पैसा कलेक्ट करेंगे वो बहुत ही ज़्यादा मेहनत का काम हो जाएगा, बर्डन हो जाएगा। तो एक ज़मींदार को अपॉइंट करो जिसका हेडेक रहेगा गांव गांव जाए और किसानों से क्या करे, पैसे का कलेक्शन करे। थर्ड अगर हम देखें टू इंक्रीज एग्रीकल्चरल प्रोडक्शन। ठीक है, तो थर्ड प्रॉब्लम हमने क्या देखा कि एग्रीकल्चरल प्रोडक्शन भी बढ़ाने के लिए यहाँ पर क्या किया गया, इन्होंने ज़मींदार को लैंडलॉर्ड की तरह क्रिएट किया है। तो ये हमने ओवरऑल सब चीज़ें किसके बारे में पढ़ी, परमानेंट सेटलमेंट के बारे में। अब जब परमानेंट सेटलमेंट भी अपने आप में एक बहुत बड़ा फेलियर साबित हुआ तो अब ये एक नई टेक्निक लेकर आएंगे जिसको हम किस नाम से जानेंगे। पहली बात तो यहाँ पर अच्छा ठीक है, एक टॉपिक और छूट गया आपके। अब इसके इम्पैक्ट्स क्या निकल कर आए परमानेंट सेटलमेंट के, तो इम्पैक्ट्स में ये निकल कर आया कि कंपनी ने अपना शेयर जो है बहुत ही ज़्यादा हाई बना दिया था। जैसे कि क्या बना दिया था, टेन बाय इलेवन। ना कि यहाँ पर इन्होंने किसी तरीके का कुछ सर्वे करा, ना ही लैंड की जो प्रोडक्टिविटी बढ़ाने के लिए मेथड्स लेने थे वो कुछ भी नहीं करा। कंपेरेटिवली बहुत ज़्यादा स्टैंडर्ड यहाँ पर हाई सेट कर दिया, तो इस वजह से ज़मींदार पर प्रेशर क्रिएट हुआ एंड ज़मींदार ने अल्टीमेटली किस पर प्रेशर क्रिएट किया, फार्मर्स पर। फार्मर्स पर प्रेशर क्रिएट किया तो फार्मर्स भी मजबूर हो गए यहाँ पर अपनी ज़मीनें बेच बेच कर शहर से बाहर जाने लगे एंड इस वजह से एक प्रॉब्लम क्रिएट हुई जिसको हम बोलेंगे एब्सेंटी लैंडलॉर्डिज्म। मतलब कि जो ज़मीन का मालिक है वो गाँव से क्या होने लग गया, एब्सेंट होने लग गया और अपनी ज़मीन बेच बेच कर बाहर की ओर जाने लग गया। तो एक यहाँ पर ये निकल कर आया। उसके अलावा कंपनी का जो शेयर है, हमें लगता है प्रेशर क्रिएट करने की वजह से बहुत ज़्यादा बढ़ गया होगा, तो नहीं, आने वाले समय में वो भी बहुत ज़्यादा डाउन हो गया, क्योंकि बाकी सारे पैरामीटर्स के ऊपर कंपनी ने ध्यान दिया क्या, नहीं दिया। और इसी बीच सेवनटीन सेवेंटी में क्या आया था बंगाल के अंदर, ग्रेट फेमाइन। बिल्कुल वहाँ पर ग्रेट फेमाइन आया था, तो एग्रीकल्चर की स्थिति पूरी कंप्लीटली क्या हो गई, तहस नहस हो गई। तो ये हुआ आपका ओवरऑल अबाउट परमानेंट सेटलमेंट। अब आगे बढ़ते हैं हम यहाँ पर रैयतवारी सेटलमेंट। रैयत मतलब क्या होता है?
Peasants, very good. क्या होता है ग्रेसी? पीजेंट्स। तो रैयत मतलब क्या होता है? पीजेंट्स। तो यहाँ पर मैं किस सेटलमेंट की बात कर रही हूँ? रैयतवारी सेटलमेंट। मतलब यहाँ पर जिससे हम टैक्स कलेक्शन करेंगे वो डायरेक्टली और डायरेक्टली कौन होने वाला है? रैयत होने वाला है। ब्रिटिशर्स को एक बात समझ में आई कि इजारेदारी में एक मीडिएटर था जिसका नाम क्या था? इजारेदार। परमानेंट सेटलमेंट में एक मीडिएटर था जिसका नाम क्या था? जमींदार। एंड ओवरऑल ये जमींदार जो है बीच में अपना कमीशन रख लेते थे, कम कंपनी तक उतना शेयर पहुंच नहीं पा रहा था और बाकी सब चीज़ें भी ठीक से वर्क नहीं कर रही थी। तो कंपनी ने डिसाइड किया कि ठीक है, अब हम डायरेक्टली टैक्स किससे वसूल करेंगे? पीजेंट से। अब सब मीडिएटर को क्या कर दो, यहाँ पर हटा दो। तो रैयतवारी सिस्टम में यहाँ पर ज़मीन का ऑनर कौन होने वाला है बताओ? फार्मर खुद होने वाला है, क्योंकि उसी से क्या होगा, यहाँ पर टैक्स कलेक्शन होगा। तो उसी के चलते यहाँ पर दो लोग आते हैं जिनका ये आइडिया रहता है, जिनका नाम रहता है Captain Read and Thomas Munro. क्या नाम है? Captain Read and Thomas Munro. बात करें रैयतवारी सेटलमेंट की तो इसका फर्स्ट हिट एंड ट्रायल जो है वो साउथ इंडिया में किया गया था। मैंने आपको मैप में बताया था कि अगर हम बात करें यहाँ पर परमानेंट सेटलमेंट की तो वो कहाँ पर इंट्रोड्यूस्ड हुआ था आपका? बंगाल एंड बिहार में। फिर हमने देखा था महलवाड़ी तो यू पी, एम पी और पंजाब में। एंड लास्ट वन क्या था आपका? रैयतवारी। तो रैयतवारी कहाँ हुआ था? महाराष्ट्र और तमिलनाडु में। तो ब्रिटिशर्स को जब ये सब प्रॉब्लम समझ में आई तो फिर उन्होंने यहाँ पर साउथ इंडिया में एक नया एक्सपेरिमेंट करा, किस फॉर्म में? रैयतवारी सेटलमेंट के फॉर्म में। तो आपको कुछ इंपॉर्टेंट चीजें याद रखनी है कि लैंड का ऑनर कौन होने वाला है यहाँ पर? रैयत होने वाला है। टैक्स कलेक्शन किससे होने वाला है यहाँ पर? रैयत से खुद होने वाला है डायरेक्टली। अब अगर हम यहाँ पर बात करें इसमें क्या किया गया था तो इसका हिट एंड ट्रायल कहाँ पर हुआ? मद्रास वाले एरिया में। किसने किया था? Captain Read and Thomas Munro. ये भी ब्रिटिश ऑफिशियल्स ही हुआ करते थे। अब ये देखो यही दिया हुआ है कि introduced in the Madras and Bombay presidencies and इसके अलावा अदर स्टेट्स भी थे लाइक मालाबार हो गया, कोयम्बटूर, मद्रास, असम एंड मदुरई, सब साउथ इंडिया के अंदर आपको देखने को मिलेंगे। अब क्या फीचर्स थे तो इस सिस्टम के अंदर टैक्सेस जो है वो डायरेक्टली किससे कलेक्ट होने वाले थे? पीजेंट से कलेक्ट होने वाले थे। और डायरेक्टली कलेक्ट भी कौन करेगा? गवर्नमेंट या फिर ईस्ट इंडिया कंपनी जो है वो खुद आकर क्या करेगी, इसका कलेक्शन करेगी। अब जो कल्टीवेटर्स हैं, जो जमीन के ऊपर खेती कर रहे हैं, वो खुद ही क्या रहेंगे, इसके ऑनर रहेंगे, ऑनर ऑफ his land. इस सेटलमेंट को परमानेंट नहीं बनाया गया था, इसको टाइम टू टाइम रिवाइज किया जाता था, चेंजेस किया जाता था हर बीस से तीस साल के अंदर। फार्मर के पास अधिकार होता था कि चाहे तो अपनी ज़मीन जो है वो किसी को भी बेच दे, बस शर्त है कि उसको टैक्स अपना क्या करना होगा, टाइम से पे करना होगा, बाकी ज़मीन के साथ आपको जो भी करना है वो क्या करो आप करो। तो ये आया था रैयतवारी सेटलमेंट, जिसमें चेंजेस किए गए कि अब हम फार्मर से ही डायरेक्टली क्या करेंगे, टैक्स का कलेक्शन करेंगे। अब इसके भी कुछ इंपैक्ट्स निकल कर आए, तो इसके इंपैक्ट्स में पढ़ो। फर्स्ट इंपैक्ट क्या दिख रहा है आपको?
The peasant did not benefit From this land revenue system.
बिल्कुल, पीजेंट को इससे कोई भी फायदा नहीं हुआ। कारण, अभी तक पीजेंट किसको टैक्स देता था? जमींदार को। तो पीजेंट को एक बात समझ में आई कि कुछ भी नहीं हुआ है, पहले एक जमींदार होता था और अब एक बड़ा जमींदार आ गया है। किसके फॉर्म में? ईस्ट इंडिया कंपनी के फॉर्म में। हमारा शोषण अभी भी उतना ही हो रहा है, एक्सप्लॉयटेशन अभी भी उतना ही हो रहा है, टैक्स तो अभी भी उतना ही देना है, तो चेंजेस क्या है? कोई सी भी पॉलिसी लेकर आ जाओ। तो इससे पीजेंट्स को कुछ खास फायदा यहाँ पर नहीं हुआ। High land revenue led to impoverishment of the farmers, मतलब जो किसान है वो दिन पे दिन गरीब से भी क्या होते गया, गरीब होते चला गया। यहाँ पर आपको एक प्रॉब्लम देखने को मिलेगा कि जो अमीर है वो अमीर होता जाएगा और जो गरीब है वो बहुत गरीब होता जाएगा। जैसे जमींदार, क्या वो गरीब थे? नहीं थे, वो कंपेरेटिवली उनके कंपेरिजन में क्या होते थे? अमीर होते थे। तो वो और अमीर होते गए जब वो बीच में मीडिएटर बने। एंड किसान ऑलरेडी गरीब थे तो वो दिन पे दिन और क्या होते गए, गरीब होते गए। तो दोनों के बीच में गैप जो है वो वाइडन होता जाएगा। मेजर ड्रॉबैक आपको देखने को मिलेगा कि over the assessment of crop yield, इसके अंदर भी यही हुआ था, ओवर असेसमेंट कर लिया गया था कि जितनी लैंड की कैपेसिटी नहीं है उससे ज़्यादा टैक्स जो है वो किसानों के ऊपर क्या कर दिया गया, थोप दिया गया। ठीक है, ये हो गया है। And the government insisted the peasants to grow cash crop, मतलब गवर्नमेंट मतलब कौन? East India company. उन्होंने पीजेंट्स को क्या करा यहाँ पर, कैश क्रॉप उगाने के लिए यहाँ पर उन्हें फोर्स किया। कैश क्रॉप्स क्या होती हैं?
जो मैम लैंड को इनफर्टाइल बना देती है। For example indigo,
cash जिससे मनी जनरेट हो, क्या हो? मनी जनरेट हो। दो तरीके की क्रॉप्स होती है, एक होती है आपकी कैश क्रॉप और एक होती है फूड क्रॉप। एक ऐसी फसलें जिनको आप खा नहीं सकते बट उनका मेजर यूज जो होता है वो बेच के पैसा कमाने के लिए होता है, जैसे कि कॉटन। कॉटन क्या है? कैश क्रॉप है। आप उसको उगाते ही किस पर्पज से हो? पैसा कमाने के पर्पज से उगाते हो। फिर अभी यश ने बहुत अच्छा एग्जाम्पल दिया, इंडिगो। इंडिगो क्या होता है? नील। नील वो मम्मी कपड़ों में डालती है ना, नील, that is नील, ठीक है। तो उसका भी क्या होता है, उसका कल्टीवेशन भी जो है मनी जनरेशन के पर्पज से ही होता है कि कपड़े को अगर डाई करना है, कलर करना है तो इंडिगो का यूज होता है। बट उससे ज़मीन जो है उसकी फर्टिलिटी क्या हो जाती है, डे बाय डे पूरी की पूरी लो हो जाती है। तो कैश क्रॉप्स वो क्रॉप्स होती है जिनको उगाने का पर्पस क्या होता है, मनी जनरेशन या फिर प्रॉफिट कमाना होता है। वहीं कंपेरेटिवली अगर हम देखें फूड क्रॉप्स, तो फूड क्रॉप्स का क्या उद्देश्य होता है, जो फीड करने के पर्पज से कि जनता को खाना है तो उगा रहे हैं, जैसे कि गेहूं हो गया, चावल हो गया, दाल हो गया, तो ये सब किस में आ जाएंगे? फूड क्रॉप्स में। और कैश क्रॉप्स में क्या आ जाएगा आपका?
cotton, indigo,
Indigo हो गया, कॉटन हो गया, चाय हो गया, कॉफी हो गया, या फिर उसके अलावा शुगर कैन हो गया। तो ये सब किस पर्पज से उगाए जाते हैं? प्रॉफिट कमाने के उद्देश्य से कमाए जाते हैं। तो ब्रिटिशर्स क्या कर रहे थे, उन्हें यहाँ पर फोर्स कर रहे थे कैश क्रॉप्स को उगाने के लिए।
ये हो गया। अब जब सब सिस्टम फेल हो गए तो लास्ट में इनके पास क्या बचा? महलवाड़ी सिस्टम। महलवाड़ी सिस्टम को कैसे याद रखोगे? तो एक गांव, दो गांव, कई सारे गांवों को मिलाकर क्या बनता था? महल बनता था। तो ये सिस्टम जो है इसकी शुरुआत कहाँ पर हुई थी? तो इसको यूपी या पंजाब वाले एरिया में चलाया गया था, नॉर्थ वेस्ट, नॉर्थ और ऊपर वेस्ट वाले एरिया में, जिसमें स्पेशली आपका यूपी वाला एरिया आ जाएगा और कौन सा एरिया आ जाएगा? पंजाब वाला एरिया आ जाएगा। अब महलवाड़ी सिस्टम को कैसे याद रखोगे? तो यहाँ पर अगर आपका यूपी में किसी का खेत वगैरह है, गांव में जमीन वगैरह आप लोगों की है आपकी, ठीक है, तो कैसा सिस्टम चलता है वहां पर? बोले मैं देखने थोड़ी गया कभी, है ना, ठीक है। यूपी में ऐसा होता है कि एक ज़मीन है तो ज़मीन के कई सारे टुकड़े होते हैं और उस कई सारे टुकड़े के कई सारे मालिक होते हैं। जैसे कि फॉर सपोज आपके दादाजी की एक बहुत बड़ा खेत है, तो दादाजी ने कुछ हिस्सा चाचा को दे दिया, कुछ आपके पापा को दे दिया, कुछ तीसरे चाचा को दे दिया, तो अल्टीमेटली एक ज़मीन के कितने ऑनर हो गए? कई सारे ऑनर हो गए। तो वहाँ पर जो है लैंड का फ्रेगमेंटेशन हो जाता है। फ्रेगमेंटेशन मतलब टुकड़ों में टूट जाना। तो वहाँ पर कोई एक बड़ी ज़मीन होती है बट उस ज़मीन के कितने ऑनर होते हैं? बहुत सारे ऑनर्स होते हैं। तो ब्रिटिशर्स ने जब ये बात देखी तो वो तो चमक गए कि अरे बाप रे, एक ही घर की ज़मीन है और उसके चार पांच ऑनर खड़े हैं यहाँ पर, तो तो किससे बात करा जाए। तो उन्होंने डिसाइड किया कि ठीक है, यहाँ पर एक प्रॉब्लम हमको नजर आ रहा है, वो कौन सा है? Collective land holdings. मतलब एक ज़मीन है बट उसको होल्ड करने वाले लोग क्या हैं? बहुत ही ज़्यादा है। तो ब्रिटिशर्स को एक बात समझ में आई कि इस प्रॉब्लम का कुछ सॉल्यूशन निकालना पड़ेगा। तो उनने बोला भी एक एक से जाके तो कलेक्शन करने से रहे, तो क्यों ना कई सारे गांवों को क्लब कर दिया जाए। तो यहाँ पर जैसे कि फॉर सपोज विलेज वन, फिर अगर हम बात करें विलेज टू, तो ऐसे कई सारे विलेजेस को इकट्ठा कर कर एक यूनिट बना दी और उस यूनिट को क्या नाम दिया गया? महल। और उस सिस्टम को क्या नाम दिया गया? महलवारी सिस्टम। मतलब हर गांव का एक, मतलब कई सारे गांवों को क्लब कर कर एक हेडमैन बनाया जाएगा और उस हेडमैन को बोलेंगे विलेज मैन। गांव वाला मत बोलने लगना, क्या बोलेंगे? विलेज मैन, या फिर बोलेंगे हेडमैन। जो सारे गांवों का क्या होगा? हेड होगा। और इस हेड का काम क्या होगा यहाँ पर? उन गांवों से जाके टैक्स का कलेक्शन करना। तो यहाँ पर इस सिस्टम के अंदर यही होगा महलवाड़ी सिस्टम में कि महल से डायरेक्टली क्या करेंगे हम? कैश कलेक्शन करेंगे। तो फीचर्स क्या थे? तो the revenue settlement was to be made village by village और बाय the महल। समझ में आ गया? सब गांवों का एक हेड अपॉइंट होगा और उसका काम क्या होगा यहाँ पर? टैक्स कलेक्शन करना, और ले जाकर किसको देगा वो? ब्रिटिशर्स को देगा। अच्छा, एक नाम और देते हैं, जो गांव का हेडमैन होता है इसको लोकल भाषा में लंबरदार भी बोलते हैं। क्या बोलते हैं? लंबरदार। तो गाँवों में क्या होता है, बटाई पे खेत दे दिए जाते हैं। आपने खुद ने भी देखा होगा कि आपके पापा दादा के पास खेत है और उन्होंने किसी और को दे दिया, तो क्या बोलते हैं? लंबरदार। तो अल्टीमेट ऑनर उसके कई सारे हैं, तो कलेक्शन जो है वो एक आदमी करेगा जिसको क्या बोलेंगे? Village headman.
तो इसके अंदर यही सब प्रॉब्लम्स I, but ये सिस्टम भी ज़्यादा अच्छे से वर्क नहीं कर पाएगा। लैंड रेवेन्यू जो है उसमें भी क्या होता था, टाइम टू टाइम रिवाइज होता रहता था। तो यहाँ पर कौन सी प्रॉब्लम आई थी इनको, कलेक्टिव लैंड होल्डरशिप की प्रॉब्लम आई थी कि एक ज़मीन के कई सारे मालिक देखने को मिलेंगे। तो ये कौन सी पॉलिसी हुई आपकी, महलवारी सिस्टम। अब इसके भी कई सारे लूपहोल्स देखने को मिलेंगे। इम्पैक्ट्स की अगर हम बात करें तो क्या है, जिस एरिया में ये लगाई गई, कौन सा एरिया बताओ, कौन सा एरिया, पंजाब एग्जैक्टली।
पंजाब।
और कौन सा एरिया है, यूपी। अब पंजाब और यूपी की अगर आप बात करोगे तो इंडिया का अगर आप मैप देखते हो तो ऊपर की ओर क्या आ जाता है आपका, हिमालयाज आ जाते हैं। एंड इन हिमालयाज में पेरेनियल रिवर्स बहती है, मतलब सदाबहार नदियां क्या होती है, बहती है। और इन हिमालय के नीचे ही क्या आता है आपका, उत्तर प्रदेश आता है। तो यहाँ की जो ज़मीन है वो बहुत ही ज़्यादा उपजाऊ और फर्टाइल किस्म की ज़मीन है। अब फर्टाइल किस्म की ज़मीन है तो प्रोडक्शन कैसा करेगी, अच्छा करेगी। अच्छा प्रोडक्शन करेगी तो उस पर किसकी नज़र है, ब्रिटिशर्स की नज़र है। तो इसका इम्पैक्ट ये निकल कर आया कि ब्रिटिशर्स के टारगेट में थे ये लोग। तो ब्रिटिशर्स ने जो यहाँ पर टैक्स लगाया वो कितना लगाया, fifty to seventy five percent of production, कि जितना भी अनाज उगेगा उसका पचास से पचहत्तर प्रतिशत डायरेक्टली किसको चला जाएगा, ब्रिटिशर्स को चला जाएगा। ये प्रॉब्लम हुआ। सेकेंड प्रॉब्लम क्या था, लैंड जो थी यहाँ पर टुकड़ों में थी, फ्रेगमेंटेड फॉर्म में आपको देखने को मिलेगी। एंड अल्टीमेटली यहाँ पर आपको जो किसान है उसको कर्जा चुकाना है, तो इससे क्या होने लगा, इनडेप्टनेस, मतलब कर्जे में डूब जाना, इतना ज़्यादा कर्जा या इतना ज़्यादा ऋण जो है उसके ऊपर होने लगेगा। फिर एक समय आया कि किसान अपनी ज़मीन जो है खाली कर करके यहाँ से जाने लगा एंड अपनी ज़मीन को किसी और को लीज पर देकर वो गांव छोड़कर चला जाता था। तो इस तरीके से ओवरऑल इंडिया में Land Revenue Policy से कई सारा एक्सप्लॉयटेशन आपको देखने को मिलेगा। अब फाइनल हम देखते हैं इसका कंक्लूजन। फर्स्ट कंक्लूजन क्या है, इम्पॉवरिशमेंट ऑफ पीजेंट्री, कि जो किसान थे वो इन सब पॉलिसीज की वजह से क्या हो गए, और भी गरीब हो गए, बद से बदतर हो गए बिल्कुल। सेकंड अगर हम देखें तो क्या हुआ, राइज ऑफ एब्सेंटी लैंडलॉर्ड्स, मतलब जो जमीन के मालिक थे वो गांव छोड़कर यहाँ से शिफ्ट हो गए। सेकंड क्या है, ऑपरेसिव मनी लेंडर। ये क्या होता है, oppressive money lender. Money lender मतलब, मनी लेंडर मतलब जो मनी को उधार दे किसी को, और ऑपरेसिव मतलब जो बहुत ही गलत तरीके से ट्रीटमेंट करे, या फिर मतलब कि इतने ज़्यादा इंटरेस्ट पे देना कि ऑपरेसिव बन रहे हो आप, सामने वाले को पूरा दबा दे रहे हो।
मनी
तो ऑपरेसिव मनी लेंडर जो है उनका क्रिएशन हुआ। एंड पीजेंट्री जो है वो फर्दर यहाँ पर बहुत ज़्यादा कष्ट में चली गई। तो सारी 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 पॉलिसीज के कंक्लूजन ये निकल कर आए। अब मेजर इंपॉर्टेंट चेंज आपको ये देखने को मिलेगा कि अभी तक का जो हमारा लैंड रेवेन्यू सिस्टम था उसके फंडामेंटल्स में, उसके बेसिक्स में कंप्लीटली इन लोगों ने क्या कर दिए, चेंजेस ला दिए। Stability and continuity of the Indian villages were shaken. अभी तक जो भी जमींदारी सिस्टम चलता था, जो जमीन के मालिक थे, वो पूरा सिस्टम इन्होंने हिला के रख दिया। And last, structure of rural society began to breakup. जो रूरल सिस्टम चलता था वो कंप्लीटली क्या हो गया, यहाँ पर ब्रेकअप हो गया। तो आज की क्लास में हमने क्या पढ़ा, लैंड रेवेन्यू पॉलिसीज। इसके अंदर कौन कौन सी पॉलिसी पढ़ी बोलो, और
परमानेंट।
System ये पॉलिसी।
यस, तो चार पॉलिसी आपने यहाँ पर पढ़ी है, सबके अपने आप में क्या है, अलग अलग इम्पैक्ट्स है, ठीक है।